गोआ वोआ जाने के लिए कोई बीजा लगता है क्या? नहीं रे पगले बस पासपोर्ट से काम चल जाता है नमस्ते अंकल जी नमस्ते बेटा नमस्ते ये दिल्ली के अलावा कहीं बाहर आज तक गए हो की नहीं? गुल्लू बेटे गुमने फिरने के लिए टाइम चाहिए होता है और टाइम ही तो नहीं है पीटू अंकल के पास ले बेटा गुल्लू इसे जल्दी से रख दे आ नमारी में अबे जूते दे अबे क्या हो गया भाई ये? अबे क्यों एतना गरम हो रही है? कुछ नहीं बस पीटू अंकल कह रही है कि इनके पास घूमने फिरने का टाइम नहीं है अबे टेम के साथ ना दिल भी होना चाहिए बात दे कर लिया है ये आदमी ठहरा एक नमबर का कंजूस एक पाई खर्च करने में न इनकी नानी मर जाया करे है क्या हो गया पापा? बेटा तेरा चलाया हुआ तेर बिलकुल निशाने पे लगा है ओ हलो आज रात की पलाइट से ना हम गोआ जा रहे हैं गोआ क्यों डिल्ली वालों से करजा ले रखो एका? ओ हलो हम लोग तो पिकनिक मनाने गोआ जा रही हैं गोआ क्यों बे इतने सारे पैसे का जी आए बे तेरे बास एक्सक्यूज में ये पूछने वाली तु होती कौन है पैसे कहीं से भी आए हो अबे छोर लॉंडे हैं खुद तो ये कहीं गए नहीं आस तक बाते कर लिया है और कोई दूसरा जावे है तो उसे देख देख के न जल जल के वो जल कुक्रे हो जावे है अरे पापा जस चिल ऐसे एरसियालू लोगों से मूँ नहीं लगा करते चल बैट चरगुल्ले तू चिरगुल्ली चूहा तू चूया फुक्रा तू फुक्री ओके बाई पापा मम्मी हरी अप पलाइट में बोडिंग करनी है उसके बाद चेकिंग भी तो करना है जल्दी करो तूम क्या हमेशा के लिए जा रहे हो दिल्ली छोड के नहीं गुल्लू गोवा जा रहे है चार दिन पाँच दिन खूब एस करेंगे बहाँ जलने वाले जलेंगे हमें देखकर अबे हम क्यों जलेंगे तुमें देखकर नहीं तुमें किसी दूसरे की खुशी बरदास नहीं होती न अबे यकीन नहीं ओडिया वेटे के हम गोवा घूमने जा रही है हाँ मतलब साबुन काटा और इनाम मिल गया सही कह रही है जलो यहाँ देखो पूरी उमर निकल गई मगर आज तक कमभखत के मारे एक चवणनी न निकली मतलब ये तो मनुसियत की हद ही हो गई ऐसे आदमी को तो चुलू बर पानी में डूब के मर जाना चाहिए एक मिनट एक मिनट मुझे अब सब याद आ रहा है मम्मी जब तुम पैदा हुई थी तो क्या हुआ था सहर में पलेग फैल गया था भईये और पापा आप जब पैदा हुए थे तब तेरी दादी मुझे बताया करती थी बेटे जब तेरे पापा पैदा हुए ना तो घर की छटी ही गिर गई थी अब ये भी तो बता जब हमारा लॉंडा पैदा हुआ था तो क्या हुआ था क्या हुआ था बेटे दिल्ली सेर में भुकंप आ गया था भुकंप मतलब ये के हम सब अल्टरा लेवल के मनहूस हैं जब हम एक से एक मनहूस हैं तो एक कौन सी किस्मत की लख हो गई कि इतना बड़ा इनाम अचानक से चोड़े में आ गया चलो वापिस चलते हैं ओ हलो वापिस क्यूं भाई ये पापा मेरी साथवी इंद्री कह रही है कुछ गरबर जरूर है